Hello and welcome you all to Lers crack it with Abhishek Gupta. तो गाइस वीडियो को पूरा देखिए, एंड तक वीडियो को देखिएगा, इसमें सब चीज़ें बताई गई हैं, बहुत अच्छे से आपको समझाया गया है, तो आप इसको पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। जो भी आपको डाउट आता है, कोई इसमें अगर सजेशन है, फीडबैक है, तो उसको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है यूट्यूब पे। और टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन करिए। फ्री टेलीग्राम चैनल है, उसको ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है। सारे अपडेट्स वहीं पे आते हैं, सब चीज़ें वहीं पे मिलती हैं, तो उसको ज्वाइन करना बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कोई भी डाउट है, कोई भी फीडबैक है, तो उसको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा।
Hello and welcome you all to Lers crack it with Abhishek Gupta. तो गाइस स्वागत है आपका पाँच बजे पाँच एमसीक्यू सीरीज़ में, और आज बारी है साइंस एंड टेक्नोलॉजी की। तो उसमें आज हम बायोलॉजी के कुछ क्वेश्चंस देखेंगे। इससे पहले कल इकोनॉमिक्स का आपके एक सवाल पूछा गया था कि बैंकों को चौदह जो बैंक्स थे, प्राइवेट बैंक्स थे, उनको कब नेशनलाइज किया गया था, तो उसको इंदिरा गांधी सरकार ने 1969 में नेशनलाइज किया था। तो 1969 इसका सही जवाब है। तो आज के सवाल देखते हैं। आज के पांच सवाल बायोलॉजी के सवाल रहेंगे। इसमें ह्यूमन डिजीजेज, जो इंसानों में बीमारियां होती हैं, उनसे रिलेटेड पांच सवाल हैं। तो सबसे पहला सवाल आपके सामने रखता हूँ। आपको बताना है कि एड्स वायरस क्या है। डीएनए वायरस होगा या आरएनए वायरस होगा, इनमें से चार ऑप्शंस देंगे आपको। तो एड्स का वायरस कैसा है आपको बताना है। सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए, कि सिंगल स्ट्रैंड होगा यानी कि सिंगल एक धागा होगा उसमें आरएनए का, या डबल स्ट्रैंडेड आरएनए होगा, फिर सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए होगा या डबल स्ट्रैंडेड डीएनए होगा। यानी कि दो ऑप्शंस आरएनए के हैं, दो ऑप्शंस डीएनए के हैं। आपको बताना है कि एड्स का वायरस कैसा होता है, single stranded RNA, double stranded RNA, या फिर सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए या डबल स्ट्रैंडेड डीएनए। तो इसका जो सही जवाब है वो है सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए। तो पहली बात तो ये कि एड्स का आरएनए वायरस होता है, डीएनए वायरस नहीं होता, यानी कि एड्स का डीएनए वायरस नहीं होगा। एक तो ये बात हो गई, और एक वो सिंगल स्ट्रैंडेड होता है। दूसरा आता है कि कुछ वायरसेस में सिर्फ, कुछ वायरसेस हम कहते हैं कि ये सिर्फ आरएनए वायरस है, डीएनए वायरस नहीं है। तो उसका क्या मतलब है अपना में, बहुत अच्छा सवाल है। चार ऑप्शन आपके सामने रखता हूँ। पहला मतलब ये है कि these viruses can not replicate, यानी कि ये वायरस आगे बढ़ नहीं सकते। अगर किसी में सिर्फ आरएनए है, डीएनए नहीं है, तो क्या ऐसा होगा क्या? दूसरा ऑप्शन है these viruses have no heritable information, कि उनके अंदर कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन नहीं होगी कि हेरिडिटी में, कि जैसे जैसे आगे बढ़ रहे हैं हेरिटेबल इन्फॉर्मेशन क्या होगी उसके अंदर, ऐसा कुछ नहीं होगा, ये आरएनए वायरस के अंदर होगा क्या? तीसरा ऑप्शन है RNA transmits the hereditary information in these viruses, यानी कि आरएनए जो है, जो हेरिडिटरी इन्फॉर्मेशन है कि एक वंश से दूसरे वंश में, यानी कि वंश, जो वंशानुगत जो इन्फॉर्मेशन होती है उसको ट्रांसफर कर सकता है क्या? और चौथा ऑप्शन है their nucleic acids can be crystallize, उनके अंदर जो न्यूक्लिक एसिड्स हैं उनको क्रिस्टलाइज किया जा सकता है क्या? तो उसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर थ्री कि ये जो वायरसेस हैं, आरएनए जो वायरस होता है, ये ट्रांसमिट कर सकता है हेरिडिटरी इन्फॉर्मेशन को एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में। तीसरा सवाल आता है कि जो आंखों के डिफेक्ट्स होते हैं इनमें से किस डिफेक्ट को हम शॉर्ट साइटेडनेस कहते हैं, यानी कि जिसमें हमें पास का कम दिखता है, शॉर्ट साइटेडनेस हम किस में कहते हैं? तो कॉमा होता है वो, या हाइपरमेट्रोपिया होता है, मायोपिया होता है, या एस्टिग्मेटिज्म होता है, या कैटरेक्ट बोल देते हैं। एक हम कैटरेक्ट भी ऑप्शन रख सकते हैं इसमें। तो इसका जो सही जवाब है वो है मायोपिया।
और अगला बहुत ही अच्छा सवाल है, अगले सवाल का जवाब आप जरूर दें। अगला सवाल ये है कि इनमें से कौन सी एक डेफिशिएंसी डिजीज़ है। डेफिशिएंसी डिजीज़ का मतलब ये होता है कि ऐसी बीमारी जो किसी चीज़ की कमी की वजह से हो जाती है, बॉडी में कोई चीज़ कम जा रही है, इस वजह से वो बीमारी हो गई। चार ऑप्शन आपके सामने हैं। पहला है एस्मा या अस्थमा जिसको कहते हैं नॉर्मली, जॉन्डिस है, फिर स्कर्वी है और फिर कैंसर है। तो आपको बताना है कि इन चारों में से कौन सी बीमारी ऐसी है जो किसी चीज़ की कमी की वजह से होती है, तो वो है स्कर्वी। स्कर्वी विटामिन सी की कमी की वजह से होती है। नेक्स्ट पांचवा सवाल आपके लिए, आप कमेंट सेक्शन में सभी लोग इसका जवाब जरूर दें। सवाल कहता है कि which one of the following element is associated with teeth disorder, यानी कि दांतों के अंदर जो दिक्कतें आती हैं, चार एलिमेंट्स के आपको नाम दिए जा रहे हैं, आपको बताना है कि इन चारों में से कौन रिस्पॉन्सिबल है जिसकी वजह से दांतों में दिक्कतें आती हैं। पहला ऑप्शन है आपके सामने क्लोरीन, दूसरा है फ्लोरीन, तीसरा है ब्रोमीन और चौथा है आयोडीन। तो इन चारों में से कौन सी ऐसी चीज़ है जिसकी वजह से दांतों में दिक्कत आती है, उसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में सभी लोग कमेंट करके जरूर दीजिए। चलिए बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you and bye bye.